नरैनी ब्लॉक में हूँ। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर नरैनी सभागार में कृषि विभाग द्वारा महिलाओं और पुरुषों को कंपोस्ट खाद को लेकर प्रशिक्षण दिया गया है। उनका कहना है कि इसके तहत महिलाएं केचुए की खाद बनाएंगी, जिससे उनकी उपजाऊ जमीन में भी उपयोगी अच्छी होगी और आगे ये इससे रोजगार भी कर पाएंगी। ये प्रशिक्षण 3 दिवसीय है जो आज से शुरू हुआ है।
हम हैं देश के एकमात्र ग्रामीण नारीवादी न्यूज़ चैनल। हमारा समर्थन करें, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, खबरें लाइक करें और वेबसाइट पर सदस्य बनें।
यहाँ किसानों को वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए और उत्पादन को बढ़ाने के लिए मतलब प्रशिक्षण दिया जा रहा है कि आप केचुए के खाद किस तरह से बनाएंगे और उसको अपने उसमें मतलब उत्पादन में कैसे प्रयोग करेंगे। इसके लिए यहाँ जो है उसी का प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
कितने दिवसीय है ये प्रशिक्षण?
ये 3 दिवसीय है। इससे उत्पादन जैसे जो ये खादें आती हैं, रासायनिक खादें, इनमें क्या है कि बहुत ज़्यादा वो केमिकल से बनाई जाती हैं और केचुए के खाद से जो उत्पादन में बढ़ोतरी भी होगी और जो अपने उससे पैदा किया हुआ अनाज जो होता है उसमें अपने मतलब अनाज के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और स्वास्थ्य के लिए भी।
जैसे इसमें ये भी कहा गया है कि इससे महिलाएं रोजगार भी बढ़ाएंगी, जो प्रवासी लोग हैं उसके लिए खास।
हाँ, रोज़गार इसलिए मतलब केचुए की खाद बना करके वो रोज़गार के तहत बेच सकती हैं, जो 15-20 रुपए किलो के हिसाब से जाएगी।
ये किसानी खेती का प्रशिक्षण था,
कैसा लगा आपको?
अच्छा लगा। जो है जो थोड़ी बहुत दे रहे हैं, नहीं तो अच्छा क्या लग रहा है जब किसान आदमी परेशान रहता है।
क्या सीखा? यहाँ पे कंपोस्ट खाद को लेकर के प्रशिक्षण दिया गया है ना, तो आप लोग उसको कर पाएंगे?
हाँ, दिया गया। हाँ, क्यों नहीं कर पाएंगे, जब किसान आदमी है तो करेंगे।
उससे किस तरह के फायदे होते हैं?
अब उससे फ़ायदे होते हैं, खाद डालेंगे तो फसल अच्छी होगी, नहीं डालेंगे तो कमज़ोर होगी। किसानी करने पर हर चीज़ उपलब्ध कराई जाएगी तभी किसानी होगी।
ये खाद बनाने का जो है, जो केचुआ पालन का कार्यक्रम है, ये जो बरनी के नाम से जाना जाता है, कंपोस्ट के नाम से जो है 3 बाई जो है उसको 16 किया जाता है, 3 बाई जो है 12 और 2 फुट जो है उसकी गहराई होनी चाहिए। तो जो देहात में है तो उसको जो है पाला तो जा सकता है, लेकिन संभव बहुत कम है। इसलिए हम देसी खाद जो है कम जो है डालने में है, लेकिन इसमें जो मार्केट में आता है वही खाद जो है, खाद बीजा जो है डाला जाता है, या अपने गोबर का स्वयं का गोबर जो है उसको कूड़ा कचरा जो है डाल घूर के नाम से जाना जाता है, उसी को जो है हम खेतों में जाके डालते हैं।
देखिए, जैसे आप जानते हैं कि हमारा भारत जो है वो एक पूरा 70% आबादी ग्रामीण परिवेश की है और पशुपालन हमेशा खेती के साथ साथ रहा है। आज जो समस्या आ रही है अन्न प्रथा की, उसके अंदर कहीं ना कहीं यह है कि पशुओं की उत्पादकता कम हो गई, मगर पशु सिर्फ दूध के साथ ही नहीं, हमें गोबर भी दे रहे हैं और उनका गोमूत्र भी बहुत ज़्यादा काम आ रहा है। तो हमारा ये है कि हमारी जो माताएं बहनें हैं वो ज़्यादा काम खेती बाड़ी का और पशुपालन का काम लगभग महिलाएं के द्वारा किया जाता है। तो इन महिलाओं को हम प्रशिक्षण दे के उन्हें ये बताएंगे कि कैसे वो एक छोटी सी जगह में इसको वर्मी कंपोस्ट खाद को पैदा कर सकती हैं। इसको जब वो वर्मी कंपोस्ट खाद को केंचुओं के माध्यम से बनाएंगी तो उसका मार्केट भी बहुत ज़्यादा उपलब्ध है। अभी अगर आप जाएं बड़े बड़े शहरों में तो बागवानी के अंदर जो घरों में गमलों के अंदर वर्मी कंपोस्ट की जो खाद है वो 10 रुपये किलो के हिसाब से बिकती है। तो अगर धीरे धीरे हमारी महिलाएं समूह के माध्यम से अगर इसको करेंगी तो निश्चित तौर पे उनके लिए एक अच्छा मार्केट उपलब्ध है और वो इसमें अपनी आय अर्जन कर सकती है।
khabar Lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।